जिन लोगों का कुवैत में एकामा नहीं लग रहा है और एकामा ख़त्म होने में है या फिर ख़त्म हो गया है, और जो लोग कुवैत में फंसे हुए हैं एकामा लगवाने के लिए, लेबर वर्कर्स हैं जिनकी कंपनियों का मतलब बंद हो चुका है, कंपनियां फर्जी थी तो फाइलें बंद हो चुकी है, तो ऐसे लोगों को अभी कुवैत से निकल जाना चाहिए काम करने की बजाय, क्योंकि कुवैत में एकामा ख़त्म हो जाने के बाद कुवैत एयरपोर्ट पर एंट्री नहीं कर सकते, नहीं तो पकड़े जाएंगे। तो अभी जिनका एकामा ख़त्म होने में एक दो दिन बाकी हैं तो जल्द से जल्द उनको तंदीप मरवाना चाहिए पासपोर्ट देके कंपनी के मंदूक को, क्योंकि अगर तंदीप हो जाएगी या पासपोर्ट के ऊपर छाप लग जाएगी तो कुवैत एयरपोर्ट से निकल सकते हैं, फिर दोबारा नए वीज़ा पर आ सकते हैं। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो बाद में इलीगल हो जाएंगे, रेसिडेंसी नहीं रहेगी, सिविल आईडी कार्ड में अगर एकामा नहीं रहेगा तो फिर फिर कुवैत में एक तरह से इलीगल हो जाएंगे। इसीलिए अभी एकामा है ख़त्म होने में तो जल्द से जल्द कुवैत से रवाना हो जाए। जो कंपनियां बंद हो चुकी है, कुवैत में तीन हज़ार कंपनियों को बंद कर दिया है। अब सोचिए कि उन पर रजिस्टर्ड कितने लेबर वर्कर्स होंगे जिनका एकामा नहीं है कुवैत में, तो ऐसे लोग इलीगल हो जाते हैं। भले ही एकामा के पैसे खर्च करते हो, लेकिन कंपनी के पास कोई भी रियल में असली में काम नहीं होता है, सिर्फ कागजात के अंदर ही काम होता है कंपनी के पास। जो कुवैती लोग हैं लेबर वर्कर्स को बुलाते हैं और उनसे एक साल के हिसाब से एक हज़ार के डी, पंद्रह सौ के डी, तेरह सौ के डी वसूल करते हैं और एकामा लगा के छोड़ देते हैं। कंपनी के पास काम नहीं होता और ये कंपनियां फाइलें चेक करने के बाद बंद कर दी गई है, तो एकामा रिन्यू नहीं होगा, जिसकी वजह से कुवैत में काम करना मुश्किल हो जाएगा, तो इलीगल हो जाएंगे। तो कुवैत से निकलने में फ़ायदा है ताकि नया वीज़ा लेके आ सकें। अगर एक बार एकामा ख़त्म हो गया, एकामा तंदीप कुछ भी नहीं लगता है, तो फिर कुवैत से रवाना निकलना मुश्किल होगा और कुवैत में वापस दोबारा नहीं लौट सकेंगे, क्योंकि जब तक पकड़े नहीं जाते तब तक ठीक है, चल रहा है चल रहा है, लेकिन कितने दिन चलेगा कोई मालूम नहीं। कुवैत की लेटेस्ट ज़रूरी इंपॉर्टेंट खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि कुवैत के आने वाली और भी इंपॉर्टेंट ज़रूरी खबरें मिस ना हो।